हमारे मेडल और भी जादे आ सकते थे जो छे मेडल भारत देश को आए हो छे मेडल अकेरे कुष्टी ला सकता था कुष्टी पिछले 18-15-16 महीने जो डिश्टर्व रही उसकी वज़े से इतना मेडल नहीं आ पाया फैसला अपने पक्ष में ही आएगा वो किसी का बेक्तिगत मेडल नहीं है तो भारत देश का मेडल है जब भी कभी भी गिना जाता है कि ओलम्पिक में भारत कितना मेडल पाया किस वज़न में खिलारी खेलेगा यह उसका स्वतन तरका निर्ड़े होता है खिलारी की यह जिम्मेदारी है कि जिस वज़न वो खेल रहा उस वज़न में अपना वेट वो कांस्टेंट रखे अगर उनके साथ जान बुझ कर यह किया जाता तो उन्होंने जो फीजियो मांगा उनको दिया गया जो स्पार्किंग पार्टनर मांगा वो दिया गया जो डॉक्टर मांगा वो डॉक्टर उनको दिया गया इसी के साथ दुर्भावना से कोई काम नहीं किया गया है और कुस्ति में वही लोग ट्रोलिंग कर रहे हैं वही कुछ तथा कतित नेता बयान दे रहे हैं जिनको कुस्ति के बारे में A, B, C, D बाकी जानकारी नहीं है पहले तो मैं भारत देश की जनता को 140 करोड जनता को कुष्टी संग की तरफ से बधाई देता हूँ कि पिछले चार ओलम्पिक से लगातार जो करम बना हुआ था मेडल लाने का इस बार भी वो मेडल आया परन्तु हमारे मेडल और भी जादे आ सकते थे जो छे मेडल भारत देश को आये हो छे मेडल अकेड़े कुष्टी ला सकता था लेकिन कुष्टी पिछले अठारव पंदर सोलम महीने जो डिश्टर्व रही उसकी वज़े से इतना मेडल नहीं आ पाया उसमें होफफुल रही है फैसला अपने पक्ष में ही आएगा तो कुछ कारण से उन्होंने डेट बढ़ा दिया कारण क्या दिया नहीं किस कारण से बढ़ाया है ये नहीं बताया लेकिन लगातार फिर डेट सोलम तारीक कर दिया है भारती कुस्ती संग इस मामले में क्या सोचता है जो सिल्वर मेडल को लेकर एक पोलिंग और एक इशूज जो है उसको लेकर भारती कुस्ती संग क्या चाहता है या क्या नहीं भारती कुस्ती संग तो चाहता है कि वो किसी का ब्यक्तिगत मेडल नहीं है तो भारत देश का म तो भारती कुष्टी संग भी चाह रहा है कि वो मेडल मिले बाकी जो कंट्रोवर्सी हुए उसमें भारती कुष्टी संग नहीं जाना चाहता है। वेट वो constant रखे बार बार वजन घटाना खिलाडी के सारी रिक स्वास्ते पर भी नुकसान करता है। वजन खटाने से उसके लिवर किड़नी सब पे असर पड़ता है तो वो खिलाडी का निड़ा है लेकिन उसी वजन में हर खिलाडी को खेलना चीए किसी भी गेम का हो जिसमें वो अपना वजन हमेशा कॉंस्टेंट रख सके कीलो पचास सो को दूसर अगिस्तना कांतर है तो को नहीं इस चीज़ों को लेकर उनके साथ ऐसा किया जा रहा है अगर उनको कहसी करें कि अनको बेजा गा देशी कोच के लिए जिस पटिकुलर कोच के लिए कहा उसको दिया गया अगर इस तरह की कोई किसी के साथ दुर्भावना से कोई काम नहीं किया गया है और कुस्ती में वही लोग टोलिंग कर रहे हैं वही कुछ तथाकतित नेता बयान दे रहे हैं जिनको कुस्ती के बारे मे ABCD बागी जानकारी नहीं है वहले वो जानकारी दुरुस्त कर लें कि कुस्ती की क्या होता है क्या उसमें नियम है कैसे वजन होता है क्या सारी कुछ की जानकारी कर लें कैसे कुस्ती UWW के कुस्ती का नियम ले करके पढ़ लें उसके बाद बैठ करके TV पर बयान दें कहीं भी बयान जारी कर देना बहुत आसान होता है लेकिन बिना नियमों को जाने इसा बयान नहीं देना चाहिए